श्री गनेशा ये नमाहा, नमशकार दोस्तों दोस्तों, चंद्रमा हमारे देनिक राशी फल में काफी महत्व रखती है धाई दिन में चंद्रमा अपना स्थान बदल देती है उसी साब से हम पर चंद्रमा का अच्छा या बुरा प्रभाव दिखता रहता है और उसी तरह से हमारा दिन भी गुजरता है तो चलिए देखते हैं इस दिन चंद्रमा आप पर किस तेरे का प्रभाव डालने वाज़ा है चलिए देखते हैं ये दिन आपके लिए कैसा रहेगा दोस्तो इस दिन चंद्रमा आपकी कुंडली में नौवे भाव में रहेंगे दोस्तो ये दिन आपके लिए भागे शाली रहेगा इस समय में कर्म कम और लाब ज्यादा के योग बन रहे है इस समय में आपको भागे का अच्छा साथ मिल रहा है इस समय में आपका हर काम भाग्य के भरोसे पूरा भी हो सकता है इस दिन आप लखी रहोगे अपने लख को आजमाने का ये आपके लिए सही समय रहेगा इस दिन आपके बिजनेस या प्रोफेशन के लिए की गई यात्राएं लाबदायक सिद्ध होगी इस दिन आपका मन प्रसन रहेगा आप जोस से भरे रहोगे हर काम को समय पर पूरा करोगे रुके हुए पेंडिंग कामों को पूरा करने के लिए ये सही समय है इस समय में आपके परिवार की ओर से भी आपको पूरा सपोर्ट प्राप्थ होगा इस समय में आपको परिवार का सुख मिलेगा, संतान सुख मिलेगा और दामपत्य सुख भी इस दिन आपको जरूर पाप्त होगा अगर भाईयों के बीच कोई अनबन चल रही थी तो इस समय में वो अनबन समाप्त हो सकती है स्टूडन्स के लिए भी ये समय हर तरह से अच्छा रहेगा, भाग्य और कर्म दोनों का सपोर्ट इस समय में स्टूडन्स को मिलने वाला है कम समय में आप ज्यादा अच्छी पढ़ाई कर पाओगे कॉम्पिडिटिव एक्जैम्स देने वालों के लिए भी ये समय उत्तम है इस दिन आपकी सारी चाय पूरी हो सकती है आपके मनमुताबिक दिन व्यतीत करने का मोका आपको इस समय में मिल रहा है उसका लाब जरूर उठाए और जीवन के हर पल का पूरा आनन ले ये समय स्वास्ते के लिए भी काफी अच्छा रहेगा इस दिन आप फिट रहोगे पूरी तरीके से स्वस्त रहोगे मन में प्रसंदता रहेगी और एनरजी से भरपूर दिन रहेगा किसी पूरानी स्वास्ते परिशानी से परिशान है तो उसका इलाज भी इस समय में मिल सकता है दोस्तो चंदरमा मन का का रखे और चंदरमा की मजबु स्थिती आपके मन को प्रसंद रखेगी व्यर्थ के लड़ाई जगडों से इस दिन आपका बचा होगा हर प्रकार से दिन आपके लिए काम्याबी से भरा रहेगा इस दिन पीले रंका अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा और इस दिन शुब अंक रहेगा तीन अंक दोस्तो ये राशी फल चंदरराशी पर आधरित है लेकिन कभी कभी हमारी personal कुंडली में बाकी ग्रहों की position कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशीपल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशीपल को एक मार्ग दर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा